हलो एवरिवान मैं वैवाश रास तब एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूटूब चैनल सक्सेस प्राइट पर और जैसा कि आप जानते हैं रेलवे एंजिनिंग की कंप्लीट सीरीज हमने कर लिया बस कुछ दाटा यहां पर जो रह गया था जो मैं आपको बताना चाह रहा हूं वो डाटा मैं इस मिस्लीनियस टॉपिक्स में लेकर करके आ रहा हूं ठीक है तो अगर मैं बात करता हूं यह इसी सीरीज का लेक्शन नम ट्रैक मॉडिलस होता क्या है यह हमें समझना जरूरी है ठीक है ट्रैक मॉडिलस होता क्या है यह हमें समझना जरूरी है अगर हम बात करते हैं ट्रैक मॉडिलस की तो ट्रैक मॉडिलस एक टर्म है जो की हमें डिफॉर्मेशन के बारे में इन्फॉर्मेशन दे रहा है ठीक ह यदि ये एक unit length है, track की ये unit length है और इस unit length पे जो load हमने applied किया है, जो इसके deflections को बताएगा, ये इसके deflections को बता रहा है, ये load ही हमारा क्या कहा जाता है? track modulus कहा जाता है, तो हम बोल रहे हैं, it is defined as the load required to apply on unit length of track to produce unit deformation. और अगर हम बात करते हैं, तो यहाँ पर जो deformation produce हो रहा है, वो कितना है? unit deformation produce हो रहा है, तो हम बात कर रहे है, unit length पर unit deformation provide करने के लिए, जो हमारा load आ रहा है, उसको हम क्या बोलेंगे? track modulus बोल जाएगा, inner railway track और railway bottom, ठीक है? अगर हम बात करें, तो it is an index, एक तरीके का index है of stiffness, मतलब यह rail की stiffness के बारे में information, यह हमारी rail है, इस rail की stiffness के बारे में information, अगर deformation ज़्यादा हुआ, मतलब less stiff है, और अगर deformation कम हुआ, ठीक है, तो जो हम बात करते है, rail की stiffness चेक करने के लिए हम क्या यूज कर रहे है, track modulus यूज कर रहे है, तो हम बात करें, it is an index of stiffness of the railway track, it represents the resistance towards the deformation of railway track, और जितना ज़्यादा resistance होगा, उतना ही ज़्यादा stiffness हम बोलेंगे, उस material की होने वाली है, तो एक तरीके सा resistance, तो जो यह last की point लिखी हुई है, यह last के point लिखे हुई है, यहां से आपका objective questions पूछा गया है, तीक है, अब हम बात करते हैं, कई बार पूछ लेते हैं, वो हम बात कर रहे हैं, initial track modulus, और दूसरा होगा, elastic track modulus है, जिसे हम बोलते हैं, final track modulus हम इसको बोलते हैं, तो यदि मैं बात करता हूँ, तो broad gauge के लिए, यानि 90R sections के लिए, जो की sleeper density कितना रख रहा है, M plus 3 रख रहा है, और ballast cushion 20 cm, अब आपको पता को, ballast cushion क्या होता है, जो हमारा railway sleepers है, उसके नीचे अगर हम बात कर रहे हैं, ballast की जो depth प्रोवाइट की जा रहे हैं, यही हमारा क्या कहलाता है, ballast cushion कहा जाता है, ठीके, और sleeper density आपको पता होगा, पर rail length, पर rail length, एक अगर rail है, उसमें जितनी number of sleepers डाले आएंगे, वो हमारा sleeper density, 90 hour sections के लिए initial कितना होना चाहिए, 70 kg पर cm2, और elastic modulus या final track modulus कितना होना चाहिए, 300 kg पर cm2, ठीके, तो अभी तक ये value नहीं पूछी गई हैं, बट आप थोड़ा सा याद रख सकते हैं, अगें, ब्रॉड गेस के लिए जो बात की जागए, 52 IRS sections के लिए, 52 IRS sections के लिए अगर हम बात करते हैं, तो sleeper density M plus 6, and ballast cushions जोगा, वो 20 cm होना चाहिए, और initial track modulus की बात करें, 120 kg पर m2 होना चाहिए, और final 380 kg पर m2 होना चाहिए, ठीके, तो मतलब, ये modulus of elasticity की तरह, एक stiffness modulus ही है, एक तरीक का, ठीके, तो वो modulus की बात कर रहे है, और meter gauge की case में, अगर हम 75 hour section यूज कर रहे हैं, तो अगर हम बात करते हैं, sleeper density होना चाहिए, M plus 3, और ballast cushion होना चाहिए, 15 cm, जबकि initial track modulus की बात कर रहे हैं, हम 50 kg पर cm होना चाहिए, और final की अगर मैं बात करूँगा, तो 250 kg पर cm2 होना चा है, थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है, track modulus के बारे में, तो हमने ये track modulus की बात किये, ठीके, next अगर हम आगे बढ़ते हैं, तो यहाँ पर कुछ maximum permissive stresses in tracks material या tracks के जो element है, उन में बताई गई है, जो हमें याद रखना है, तो हम बात करते हैं, maximum bending stress, अगर bending stress की बात करें, rail section म bending stress की बात करें, तो वो 36 kg पर mm2, यानि 360 MPa होना चाहिए, 360 MPa, अगर हम contact pressure, यानि bearing pressure की बात करें, between rail surface and wheel, तो अगर हम बात करते हैं, यहाँ पर यह rail surface है और यह wheel है, तो rail और wheel surface के बीच में, यहाँ पर क्या लगेगा, यह contact pressure काम करेगा, तो इस contact pressure की बात करें, जो permissiveal value है, 21.6 kg पर mm2 होना चाहिए, जिसको आप simply बोल सकते हैं, 216 MPa, 216 MPa, ठीक है, अगर हम बात करते है, share stresses and wave, तो अगर हम बात करते है, rail sections जो होता है, वो कुछ इस तरीके से होता है, और rail section अगर इस तरीके से होता है, तो rail section में यह जो portion ही कहा जाता है, wave, और generally wave का failure share के कारण भी possible है, share के कारण wave failure possible है, तो share stress की अगर हम बात करें, wave section में, तो 18 kg पर mm2 in 72 UTS sections, and 22 kg पर mm2 in 90 UTS sections यहाँ पर लिया जाता है, ठीक है, अगेर हम बात करते हैं, stresses and fish plate, तो आपको पता है, fish plate किस काम में आती है, दो rail को connect करने के लिए, और उनको level में रखने के लिए हम क्या करते हैं, fish plate का use कर रहे होते हैं, तो fish plate की जो होती है, permissible stresses limit होती है, वो 30 kg पर mm2 होती है, 30 kg पर mm2 यह आप 300 MPa बोल सकते हैं, और stresses in fish bolt, अगर हम बात करें, इस fish bolt को fix करने के लिए, fish bolt चाहिए, fish plate को fix करने के लिए, fish bolt चाहिए पड़ेंगे, जिसकी हम value कितना बोलते हैं, 27 kg पर mm2, अग हमारा rail joints है, इस तरीके से, जो हमने fish plate के थूरू बनाया या welding करके बनाया है, इस पर अगर हम बात करते हैं, load जो रहना है, तो उसकी maximum permissible stress या maximum permissible limit क्या है, उस load की, 27 tons due to locomotive या engine, मतलब engines के कारण, या locomotive के कारण, यहाँ पर कितना आना चाहिए, 27 tons load आना चाहिए, maximum, और permissible on formation यानी soil के ऊपर, जो ते ऊपर formation किया गया है, subgrade बनाया गया है, अगर हम बात करें, embankment बना गया है, उस subgrade की permissible limit कितनी होना चाहिए, 3.5 kg per cm2 in case of locomotive, और 3 kg per cm2 in case of wagons, तो इस तरीके से हमें यह values थोड़ा सा ध्यान रखनी है, अगेन बात करते हैं, capacity of Indian rail sections, अगर हम बात करत हैं, capacity of, sorry, capacity of Indian rail section, अगर हम Indian rail section की बात करते हैं, यह किस condition बात करना है, ठीक है, तो ध्यान रखना आपने बढ़ा था, different type के rail sections आप use करते हैं, ठीक है, आपने बढ़ा था, 90R पढ़ा हुआ था, 45 पढ़ा हुआ था, आपने बढ़ा हुआ था, 60 kg पढ़ा हुआ था, पर मीट relationship between, relationship between, weight of rail, weight of rail, and heaviest, heaviest axle load, axle load, which, which, which rails have to carry, rails have to carry, अगर हम बात कर रहे हैं, जो maximum axle load, जो वो rail यहाँ पर carry कर सकते हैं, क्योंकि अगर हम बात करें, rail का selections, अगर हम बात करें, different बात पर हमने discuss किया हुआ, different बातों पर depend करता है, उसमें से एक यह भी था, कि axle load, maximum axle load कितना आ रहा है, तो अगर हम बात करें, capacity of Indian rail, yeah, relation से between the weight of rail and the heaviest axle load, which rails have to carry, जो rail को carry करना होगा, वो कितना होगा, तो ध्यान रखेगा, maximum axle load, आप जो बोलते हैं, वो होता है, 510 to 560, times of self-weight of train, मतलब self-weight के train का 510 to 560, तो यहाँ पर एक caution पूछा गया था, objective में, उसमें लिखा हुआ था, self-weight of rail upon axle load का जो ratio होता है, वो कितना था, और अगर हम बात करें, maximum axle rate का, तो वो value कितनी हो जाएगी, 1 upon 560, या 1, 2, 1 upon 510, इस तरीके से भी value थी, और वहाँ पर जो answer था, 1 upon 560 answer था, तो यह conditions हमने देखी हुई है, और यहाँ पर इस तरीके से भी caution पूछा जा सकता है, तो issue ध्यान रखना है, ठीक है, आगे हम बात करते हैं, कई जगे, formation, अगर हम बात करते हैं, rail material में अगर हम बात करते हैं, तो उनका composition पूछा गया है, तो अगर हम बात करते हैं, rail material का जो composition बात करते हैं, वो composition मैंने आपको बताया था, कि mainly carbon और manganese होता है, mainly carbon और manganese से मिलकर बन of all का मतलब है कि अगर इन सभी को combine कर दिया गया उसके बाद जो बचा हुआ material का हम रेस्ट of all लिख देंगे ठीक है अगेशन को combine किया गया और यहां जो बचा हुआ material हो समस्पी इसको हम रेस्ट of all लिख देंगे तो यहां पर जो ordinary rail के लिए लिया गया है और यहाँ पर rail at points and core crossing हमने पगा हुआ था है कि point और crossing पर जो rail section होते हैं वो बहुत ही crucial होते हैं और काफी सारी stresses पर वो held होते हैं या काफी सारी stresses पर रखे होते हैं तो उस condition में कुछ special sections हमें बनाना होंगे तो वही sections के हम यहाँ पर बात कर रहे हैं ठीक है तो यह सारी बाते हमने यहाँ पर की हुई थी next आगे बढ़ते हैं तो आगे हमने देखा था maximum axle load in India तो देखेगा आपने जब hauling capacity निकाली थे hauling capacity जो क्या था mu w n जहां w क्या था w की बात करें weight on driving axle driving axle की बात कर रहे हैं तो maximum अगर हम बात करें driving axle पर weight कितना है और यही जो w है maximum axle load है in India उसके कुछ permissible values होती हैं तो अगर हम बात करें broad gauge के लिए यह value 28.56 tons है meter gauge के लिए 17.34 ton है and narrow gauge के लिए बात करते है 13.26 ton है अगर कभी पूछा गया के hauling capacity के case में जो maximum axle load है broad gauge के case में कितना होता है तो आपको answer देना होगा 28.56 meter gauge के case में कितना है 17.34 tons and narrow gauge के case में 13.26 ton अगर यह value w आपको question में नहीं दियाती है तो यहां से value आपको arrange करके वहां पर bottom करना होगा और next in the last बात कर रहे है formation width तो formation width क्या होता है या तो हम बात करते हैं कि जो हमारा formation यह subgrade बनाया हुआ है ठीक है यह subgrade के ऊपर यह subgrade है subgrade के ऊपर यह formation बनाया गया है embankment बनाया गया तो embankment की जो top width होगी या फिर हम बात करें इसके उपर क्या होता है बैलास्ट का कुशन होता है यह बैलास्ट उसके उपर सिलीपर होता है और सिलीपर के उपर क्या होता है दो रेल होते है तो अगर हम बात करते हैं यह बैलास्ट कुशन है तो बैलास्ट के अगर हम बात करें bottom width in cutting या तो bottom width in cutting या top width of formation यह हमारे क्या होता है formation width होता है तो यदि मैं बात करूँ यहाँ पर formation width की definition लिखेंगे तो formation is a term used to denote the surface formed at the top at the top of embankment at the top of embankment or or at the bottom of cutting is bottom of cutting for a railway for a railway और roadway roadway या railway में जो top width of embankment होती है या bottom width of cutting जो होती है उसको हम क्या बोलते हैं formation width बोला जाता है और अगर हम बात करें तो as per irc जो formation width है यहाँ पर दी गई है वो किसके लिए दी गई है as per Indian standard Indian standard के according वो formation width यहाँ पर defined की गई है तो ध्यान रखियागा यहाँ पर जो हमने अपने lecture में बात की हुई थी तो मैंने आपको broad gaze के लिए ही mainly dimensions बताए थी बट मैं यहाँ पर आपको broad gaze, meter gaze and narrow gaze के लिए बता रहा हूँ तो emankment जब width of bank की अगर हम बात करते हैं formation width की बात करते हैं तो single line के लिए और double line के लिए अलग-अलग होता है क्योंकि formation width हमारी type of track पे depend करती है एक तो हमारे depend करती है यह किस पे depend करता है तो यह depends on depends on formation width की बात कर रहा है किसकी formation width की बात कर रहा है formation width दो बातों पे depend करता है एक तो depend करता है type of track track का type क्या है broad gaze है narrow gaze है या किस तरीके का है ठीक है दूसरा number of track कितने number of track, one है, two है, single है, double है, किस तरीके का है, वो हम बात करते हैं, ठीक है, तो उस basis पे हाँ पर बात की जाती है, तो हम बात कर रहे है, इमेंकमेंट पे, broad gauge के लिए 6.10 and 10.67, single lane के लिए 6.10 and double lane के लिए 10.67, meter gauge की बात की जाएगी, तो meter gauge में single lane में 4.88 और double lane में 8.53, narrow gauge में 3.70 and 7.32, और slope अगर हम बात करें, single lane में कोई slip defend नहीं है, जबकि double lane में 2 ratio 1 हो जाएगा, 2 ratio 1, cutting की बात करें, width अगर हम बात करते हैं, cutting या width excluding side drains, हम बात करते हैं, यहाँ पर हमें क्या provide करना होगा, side drains भी, तो side drains के लिए अलग से provision किये जाते हैं, और यहाँ पर cutting के case में, जो single lane और double lane का होगा, वो single lane का 5.49, double lane का 10.06 meter होगा, और अगर हम बात करते हैं, meter gauge का 4.27, और single lane के case में, double lane के case में 7.93, और narrow gauge का 3.35 and 7.01, और side slope जो होगा, वो 1.5 ratio 1 हो जाता है, कितना हो जाता है side slope, side slope के अगर हम बात करें, तो कितना हो जाता है, side slope हो जाता है, जो होता है, 1.5 ratio 1, और generally इसको हम क्या बोलते हैं, हम बोलते हैं, 1.5 horizontal to 1 vertical, यहाँ पर, ठीक है, तो यह सारी conditions थी, जो additional data था, आप लोग बार बार पूछ रहे थी, तो उसको मैंने एक data के form में यहाँ पर provide कर दिया है, ठीक है, जो हमारे लिए broad gauge का important था, बट मैंने meter gauge और narrow gauge का यहाँ पर mention कर दिया है, तो thank you so much everyone for watching this video, please like the video अगर आपको अच्छा लगा है, और subscribe जरू के लिएगा चैनल को ऐसे ही video लगातार पाने के लिए, साथी साथ अगर आपको अच्छा लग रहा है, तो आपने दोस्तों के साथ भी share कीज़ेगा, जिससे हमारे जो doubts हैं, ज्यादा लोग जोड़ेंगे और ज्यादा doubts आएंगे, तो वो हमारे लिए अच्छा होगा, और इसकी PDF के लिए आप नीचे description में telegram channel की link दी गई है, वो telegram channel join कीज़ेगा, साथी साथ उसी telegram channel पर आपको daily current affairs भी provide किया जा रहा है, और daily 10 questions का quiz भी किया जा रहा है, तो आपके लिए beneficial होगा, तो telegram channel ज़रूर join कीज़ेगा, तो मिलते हैं जल्दी, एक छोटे से break के बाद, तब तक ले शुक्रिया, thank you so much.